हेलो एवरीवन, SK designer में आप सभी का स्वागत है। आप जो स्क्रीन पर सलवार देख रहे हो उसी का कटिंग और स्टिचिंग बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। इस तरह से दो मीटर का कपड़ा ले लिए हैं। इस तरह से हम फैला लेंगे, दो फोल्ड में रख लेंगे। अब हम बेल्ट के लिए नौ इंच पे निशान लगाएंगे। निशान लग चुका है फ्रेंड्स। अब निशान को मिला लेना है एक दूसरे में। इस तरह से कटिंग कर लेना है। कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। लंबाई है बहुत चालीस, लेकिन हम एक फोल्ड करके दो फोल्ड में रखकर बीस इंच पे आया है और चौड़ाई है नौ इंच। इस तरह से मेरा बेल्ट तैयार हो चुका है। लंबाई है चालीस इंच और चौड़ाई है साढ़े उन्नीस इंच। अब हम मोहड़ी के लिए निशान लगा रहे हैं, लगा रहे हैं साढ़े छह इंच पे। इस तरह से निशान लग चुका है फ्रेंड्स। अब मैं हम ये फोल्ड कर रहे हैं कपड़े को चार फोल्ड में, दो मेरा बंद है, दो मेरा खुला पार्ट है। अब ये चालीस इंच का लंबाई है, बीस इंच पे यहाँ पर बीस इंच आधा आ रहा है, लेकिन हम रखेंगे उन्नीस इंच, यहाँ पर एक इंच ही कम रखेंगे, एक इंच। अब हम यहाँ पर निशान लगाए हैं और वहाँ पे निशान लगाए हैं मोहड़ी के लिए, उसमें हम निशान लगाकर मिला लेंगे। इस तरह से कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। अब जो बंद कली है उसे हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो चुका है। इस तरह से उसे कपड़े को फोल्ड करके बगल में रखकर फ्रेंड्स, ये मेरा चार कली है, दो तीन चार। अब हमें यहाँ पर सात इंच का निशान लगा लेना है। इस तरह से निशान लग चुका है, इसे हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। एक्स्ट्रा पार्ट हो जो उसे कटिंग कर लेना है और इस तरफ से भी कटिंग कर लेंगे एक्स्ट्रा पार्ट को। कटिंग हो चुका है, मेरा चार कली तैयार हो चुका है। अब इसमें हम सिलाई लगाते समय इसमें हम ज्वाइंट कर लेंगे कली को।
देखिए मेरा सलवार कंप्लीट कटिंग हो चुका है। चलिए अब हम सिलाई करते समय बताएंगे आपको। हम ये बकरम लिए हैं, इस तरह से हम फोल्ड करते हुए दो फोल्ड रख लिए हैं, इसे कटिंग कर लेंगे। इस, इस तरफ से भी कटिंग कर लेंगे। एक और इस, इतना ही लंबाई एक और हम बकरम को लेंगे। तीन कटिंग लिए हैं। अब बकरम को एक दूसरे पर रखकर सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर लेना है फ्रेंड्स। अब हम दूसरा भी बकरम को बकरम पे रखकर सिलाई लगा लेंगे। अब हम तीनों बकरम को ज्वाइंट कर लिए हैं। अब इसे हम आधे पे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। फोल्ड हो चुका है। अब हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे फ्रेंड्स। बकरम को कटिंग हो चुका है। चौड़ाई है दो इंच, लंबाई है अठारह इंच। अब हम मोहड़ी पर तैयार कर लेंगे, तैयार कर रहे हैं बकरम को। दो इंच एक्स्ट्रा छोड़ के आगे की तरफ और हम एक आधा इंच का कपड़ा पकड़कर सिलाई लगा लेंगे फ्रेंड्स। इस तरह से सिलाई लग चुका है। अब हम फोल्ड करें, एक फोल्ड किए हैं कपड़े को, अब दूसरा भी हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। बकरम को दो फोल्ड में रख लेंगे कपड़े को। देख लीजिए फिर से भी हम बता रहे हैं आपको इसी तरह से। अब हम इस पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, धागे को कटिंग कर लेना है। अब हम दूसरे सिलाई लगा लेंगे आधा इंच छोड़ के सिलाई की तरफ। इस तरह से सिलाई लग चुका है। नीचे की तरफ से भी हम सिलाई लगा लेंगे, धागे को कटिंग कर लेंगे। अब हम दूसरा भी सिलाई आधे इंच पे, आधा इंच छोड़ के ही लगाएंगे इस तरह से। अब हम बीच में राउंड राउंड सिलाई लगा लेंगे डिजाइन के लिए। लग चुका है। अब हम दूसरे तरफ से भी राउंड राउंड निशान लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए मेरा डिजाइन कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। एक मेरा तैयार हो चुका है, एक मेरा पहले से तैयार है। अब हम इसमें कली ज्वाइंट करेंगे फ्रेंड्स। नीचे से कपड़ा रखते हुए ऊपर से कली रखकर इस तरह से सिलाई लगा लेना है। सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। ये देखिए मेरा कली एक कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से आप भी लगा लेना। अब दूसरी तरफ से कली को नीचे रखकर ऊपर से कपड़ा को रखकर सिलाई लगा लेना है।
सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, मेरा कली ज्वाइंट हो चुका है। अब हम कली के ऊपर सिलाई लगा लेंगे मजबूती के खातिर। सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर लेना है। दूसरी तरफ से भी हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर लेना है। एक पार्ट दो पार्ट, दोनों कली मेरा ज्वाइंट हो चुका है। इसमें भी हम कली को दोनों ज्वाइंट कर चुके हैं। अब जो अब दोनों अलग-अलग था, हम उसमें एक में रखकर ज्वाइंट कर लेंगे इस तरह से। दोनों कली को पकड़ के इस तरह से सिलाई लगा के हम ज्वाइंट कर लेंगे। देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम ज्वाइंट कर चुके हैं। अब ये बेल्ट है, दो फोल्ड में रख लिए, बीच में हल्का से हम कटिंग कर लेंगे। अब फिर हम चार फोल्ड करके इस तरह से हम बीच में फिर से कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो चुका है, देख लीजिए दो तीन, तीन पा तीन कटिंग हो चुका है और एक तो अलग-अलग पार्ट है बिखरा। अब हम बेल्ट को नीचे रखकर ऊपर से कपड़े को रखकर फोल्ड कर कर इस तरह से हम प्लेट्स लगाएंगे। इस तरह से हम छोटे-छोटे प्लेट्स लगा लेंगे फ्रेंड्स। इस तरह से हम पूरे कमर बेल्ट पे प्लेट्स लगा लेंगे। लग चुका है फ्रेंड्स पूरे कमर बेल्ट पे मेरे से प्लेट्स। अब धागे को कटिंग कर लेना है। इस तरह से देख लीजिए मेरा प्लेट्स बैठ चुका है, कितनी बहुत ही खूबसूरत बैठा है। अब हम बेल्ट के ऊपर से सिलाई लगा लेंगे शाइनिंग के लिए। इस तरह से मेरे सलवार पे बेल्ट पे शाइनिंग आ जाएगा। धागे को कटिंग कर लेना है फ्रेंड्स। देख लीजिए इस तरह से हम सिलाई लगा चुके हैं। अब हम बेल्ट तैयार करेंगे। सिलाई ल-, एक इंच सिलाई लगाकर एक इंच छोड़ देना है फ्रेंड्स, उसके नीचे हमें सिलाई लगा लेना है पूरा। सिलाई लग चुका है, इस तरह कपड़ा उसे कटिंग कर लेना है, धागे को कटिंग कर लेना है। अब जो हम कपड़े को जॉइंट किए थे पकड़कर, अब दोनों अलग-अलग कर कर इस पे हम सिलाई लगा लेंगे ताकि डोरी अच्छे से चला जाए अंदर।
इस तरह से भी, इस तरफ भी सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। अब देख लीजिए, मैं हमने डोरी डालने के लिए अब उथुआ बना रहे हैं, कपड़ा बना लिए हैं। फोल्ड कर कर उस पर सिलाई लगा लेंगे डोरी डालने के लिए इस तरह से। ये मेरा बेल्ट के लिए बेल्ट तैयार हो चुका है, डोरी डालने के वाला कपड़ा तैयार हो चुका है। अब मेरा बेल्ट ही कंप्लीट हो चुका है। अब हम मोहड़ी को पकड़कर सेट सिलाई लगा लेंगे फिटिंग करने के लिए। अच्छा लगे तो फ्रेंड्स लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। नए चैनल पे हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह से मेरा सलवार कंप्लीट होने वाला है। इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। और हम दूसरी तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे मजबूती के खातिर। इस तरह से सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, मेरा सलवार कंप्लीट हो चुका है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसे कटिंग करके बीच बीच में कटिंग कर लेना है छोटे छोटे। इस तरह से हम पूरे सलवार पे ही कटिंग कर लेंगे। पूरा सलवार कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स।